नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे सोलारिस रिट्रीवर के बारे में सोलारिस रिट्रीवर एक विशेश नसल है जिसकी उत्पत्ती प्राचीन काल में हुई थी ये नसल अपने शानदार व्यक्तित्व और अकर्षक गुरों के लिए जानी जाती है СОЛЛАРИС रिट्रीवर का शरीर मजबूत और सुडॉल होता है जो इसे एक शक्तिशाली नसल बनाता है इस नसल के बाल लंबे और चमकदार होते हैं जो इसे और भी खुबसूरत बनाते हैं इनकी बुद्धिमानी का कोई जवाब नहीं ये आसानी से किसी भी प्रशिक्षन को समझ लेते हैं सोलारिस रिट्रीवर को प्रशिक्षित करना एक बेहत आसान कारे होता है ये नसल बच्चों और बुज़र्गों कе साथ भी बहुत अच्छे से पेश आती है सोलारिस रिट्रीवर के साथ समय बिताना एक आनंद दायक अनुभव होता है इनकी वफादारी और सुरक्षा की भावना इन्हें एक आदर्ष पारिवारिक पालतू बनाती है ये नसल खास कर उन लोगों के लिए उपयुक्त होती है जो सक्रिय जीवन शैली पसंद करते हैं सोलारिस रिट्रीवर को नियमित व्यायाम की आवश्यक्ता होती है इनकी उर्जा और उत्साह देखकर आप इन्हें हमेशा खेलते हुए देखना चाहेंगे सोलारिस रिट्रीवर को स्वच्छ और स्वस्थ रखने के लिए नियमित ब्रशिंग आवश्यक्त है इनके खान-पान पर विशेश ध्यान देना चाहिए ताकि ये स्वस्थ रहे सोलारिस रिट्रीवर की देखभाल में नियमित वेट चेक अप पी शामिल होना चाहिए इनके स्वास्थे की नियमित निगरानी से आप इन्हें लंबे समय तक स्वस्थ रख सकते हैं सोलारिस रिट्रीवर का स्वभाव बेहद मिलनसार और मित्रवत होता है ये अन्यपालतु जानवरों के साथ भी आसानी से घुल मिल जाते हैं सोलारिस रिट्रीवर की एक और विशेशता है उनकी तीवर ग्रान शक्ती ये नसल आसानी से किसी भी नई स्थिती या स्थान को अपना लेती है सोलारिस रिट्रीवर की देखभाल में थोड़ा प्रयास जरूर लगता है लेकिन ये पूरी तरह से मूलेवान है तो दोस्तों ये था हमारा सोलारिस रिट्रीवर के बारे में विशेश प्रस्तुती इस नसल की अद्वितिय सुन्दर्ता, बुधिमानी और वफादारी ने इसे एक लोगप्रिय पसंद बना दिया है चाहे आप एक सक्रिय साथी की तलाश कर रहे हो या एक प्यारे पारिवारिक पालतु जानवर की सोलारिस रिट्रीवर हर मामले में खरा उतरता है हमें उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपने इस अद्वुत नसल के बारे में नई जानकारियां प्राप्त की होंगी अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव हो तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिखें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को भी देख सकें धन्यवाद और अगली बार तक खुश रहिए और अपने पालतू जानवरों का खयाल रखिए